हरिओम, मैं कल्पना वीरा श्रीवास्तव, भाईंदर उपासना केंद्र, भाईंदर पूर्व। मेरा अनुभव मेरे पति के बारे में है। दो हज़ार उन्नीस बारह अप्रैल की बात है, उनका जन्मदिन। हम लोग फ़िल्म देखने गए थे दोनों, केसरी फ़िल्म। हम लोग भाईंदर में रहते हैं, यहाँ पास में ही एक थिएटर है, उसमें गए। तो वो केसरी फ़िल्म सामाजिक ऐतिहासिक होने के कारण भीड़ नहीं थी उसमें। तो इंटरवल के बाद मेरे, मुझे थोड़ी सी भूख लगी तो मैंने बोला आप कुछ लेकर आइए, मेरे पति से कहा। उनका नाम प्रेम श्रीवास्तव है। तो वो गए, वो पॉपकॉर्न लेकर आए आए और उन्होंने खाना शुरू किया। खाते खाते अचानक से उनको क्या हुआ पता ही नहीं चला उनको, और वो जैसे हार्ट अटैक हुआ उनको, हाथ पैर कांप रहे थे उनके, और वो मुझे कुछ कहने की कोशिश कर रहे थे लेकिन कह नहीं पा रहे थे, मैं समझ भी नहीं पा रही थी, इशारा कर रहे थे, शायद वो कह रहे थे बाहर की तरफ चलो, लेकिन हम मैं नहीं ले जा पा रही थी उनको। और मैंने देखा अचानक मैंने ज़ोर से चिल्लाई और पीछे लोग बैठे थे, उनको बोला ज़रा हेल्प कीजिए, देखिए क्या हो रहा है मेरे पति को। तो पीछे एक कपल था, वो दोनों आए, तो उसमें से जो लेडी थी वो बोली कि इनको हार्ट अटैक हो रहा है। तो तुरंत और भी लोग आए, पीछे से तीन लोग आए और तीन लड़के आए। तो उसमें से एक लड़का आया, उसने बोला आंटी इनको लेकर हम लोग चलते हैं अस्पताल तुरंत। तो मैंने बोला हाँ हाँ चलिए, और तुरंत व्हील चेयर मंगाई और उन पर बैठा के उनको ले चले। जो लड़का बोला ना इनको अस्पताल लेकर चलते हैं, उसके पास बड़ी गाड़ी थी। देखिए यहाँ पर Bapu की कृपा ही कही है, Bapu ने बड़ी गाड़ी भेजी थी। उनको पता था Bapu को कि ऐसा कुछ होने वाला है, अगर ऐसा कुछ होना होता घर पे होता तो शायद मैं उनको अस्पताल नहीं पहुंचा पाती। वहाँ पीछे लोग बैठे थे, उनके पास गाड़ी थी, वो भी बड़ी, जिसमें हम लोग छः सात लोग आराम से जा सकते थे। वो तुरंत व्हील चेयर से हम लोग लेकर आए, तुरंत गाड़ी में बैठा डाला उनको और हम लोग अस्पताल पहुंच गए। समझ लीजिए दस से पंद्रह मिनट के बीच पहले ही हम पहुंच गए थे अस्पताल, और वहां जाकर तुरंत उनका ट्रीटमेंट शुरू हो गया। वहाँ ना कोई फॉर्म भरा, ना कोई इन्वेस्टिगेशन, कुछ नहीं। उन्होंने खाली पूछा कि नाम वगैरह पूछा, मैंने फॉर्म भरा, तो तब तक उनके चेकअप शुरू था, अंदर डॉक्टर उनको चेक कर रहे थे और उन्होंने बोला कि इनको हार्ट अटैक हुआ है। फिर बाद में थोड़ी देर बाद बोले कि इनको ब्रेन हेमरेज जैसा लग रहा है, बाकी जो भी उनका प्रोसीजर होता है डॉक्टर का वो कर रहे थे। उन्होंने एडमिट किया सब, और तुरंत उनका जो भी ब्रेन का करना होता है सीटी स्कैन वगैरह वो सब किया उन्होंने, और फिर बोला इनको ब्रेन हेमरेज हुआ है। अब मैं ना मेरे पास पैसे ना कुछ। इसी बीच जब गाड़ी में हम लोग अस्पताल के लिए जा रहे थे तब मैंने अपनी बहू को फ़ोन किया और उससे कहा कि तुम अपने पापा से कहो अस्पताल पहुँचे, ये नाम बताया, पापा की तबीयत ख़राब हुई है, मतलब मेरे पति की, ऐसे उसको बताया। और तुम कुछ पैसे लेकर भिजवा देना उनको। तो उसने अपने पापा को फ़ोन किया, वो भाई साहब भी आ पहुँचे और, और मेरे पास पाँच सौ ही रुपये था सिर्फ, हैं। और वहाँ पर अस्पताल में उन लोगों ने कोई पैसा नहीं मांगा, एडमिट कर लिया, ट्रीटमेंट शुरू हो गई, कोई पैसा नहीं मांगा। मैंने जब जाकर पूछा कि कितना पैसा भरना है तो बोले आप अभी भर सकते हैं तो उतना भर दीजिए, कुछ भी नहीं मांगा उन्होंने। इतनी Bapu की ऐसी कृपा। मैंने बस एक ही काम किया था, हिम्मत रखी थी। क्यों? क्योंकि हिम्मत इसलिए थी मुझ में, मैंने एडीएम किया था, मैंने आत्मबल किया था, मैंने बल किया, तो इसलिए बहुत सारी हिम्मत Bapu ने दी थी। आँख में से एक आंसू नहीं गिरा मेरे, एक आंसू नहीं। मेरे Bapu ने मुझे बहुत संभाला, बहुत संभाला। फिर ट्रीटमेंट शुरू हुआ, उसके बाद डॉक्टर, बड़े डॉक्टर को बुलाया गया, वो आए, उन्होंने चेक किया, फिर उन्होंने बोला कि बहत्तर घंटे का टाइम देखते हैं हम लोग इनको, बहत्तर घंटे में अगर ये कवर कर लिए तो तो ठीक है, नहीं तो फिर ऑपरेशन करना पड़ेगा, उसके लिए आठ से दस लाख रुपए लगेगा और वो भी हम गारंटी नहीं लेते। ब्रेन हेमरेज मतलब दिमाग की नस उनकी फट गई थी और उसमें से ब्लीडिंग हो रहा था। हार्ट अटैक के बाद पैरालाइज्ड हो गए और ब्लीडिंग होना, हम लोग साधारण लोग, हम लोग किराए पर रहते थे। मेरा बेटा अकेला कमाने वाला, मेरे पति फिल्म लाइन में थे, तो ख़ास इनकम नहीं थी। पूरा भरोसा था मुझे Bapu पर, पूरा भरोसा, इतना कॉन्फिडेंस था जिस हिसाब से मैंने बताया कि मेरे आँख में से एक आंसू नहीं निकला। लोग हैरान थे कि मेरे पड़ोसी हैरान, मेरे रिश्तेदार हैरान, मेरे देवर दूसरे तीसरे चौथे दिन मेरे देवर बॉम्बे आए, वो लोग गोरखपुर में रहते हैं, देवर देवरानी आए, वो भी हैरान कि ये भाभी को हुआ क्या है, क्यों नहीं, इतना बड़ा हादसा हो गया। लेकिन नहीं, मुझे हिम्मत मेरे पिता ने दी थी, मेरे बाप ने दी थी। उसके बाद बहत्तर घंटे बीत गए, मेरे पति नॉर्मल हो गए, होश में आए और फिर उनका एक साइड वो फिजियोथेरेपी वहाँ ट्रीटमेंट शुरू था अस्पताल में। फिर उसके बाद छः सात दिन में उन लोगों ने हमको भेज दिया। उसमें भी जो अस्पताल का बिल था वो भी मुझे डिस्काउंट में मिला। किसी को अस्पताल का बिल डिस्काउंट नहीं है, होता ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है। तो जो लड़का एडमिट कराने ले गया था वो वही बोला था मुझसे, सामने से उसने बोला था आंटी आपको जब भी ज़रूरत हो फ़ोन कीजिएगा, मैं बिल कम करवा दूंगा। उसने बिल भी कम करवाया था। हाँ, और इसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ एक और बतानी है, जब मैं एडमिट कराई वहाँ तो जो लोग मेरे साथ गए थे, एक तो वो थिएटर का लड़का था जिसने व्हील चेयर चलाई थी, वो एक एक कपल था, मैंने जैसे कि पहले आपको पता है, और और एक लड़का जिसकी गाड़ी थी और एक आदमी और था। तो जो आदमी और दूसरा था वो बोला कि आपको पैसे की ज़रूरत हो या टिफ़िन, खाना पीना, आप रात में यहाँ रुकेंगे तो खाना वगैरह चाहिए तो हम लोग घर से भेज देंगे। और वो जो कपल था वो भी मुझे पैसे देने को तैयार था, आंटी आपके पास पैसे नहीं है, मैं अभी देता हूँ, हम लोग अभी निकाल कर आपको ला कर देते हैं। मैंने बोला नहीं, मेरा बेटा ऑफिस गया है, वो और बहू ले आएंगे, वो लोग अरेंजमेंट करेंगे। और बेटे को हम लोगों ने खबर तब तक नहीं दी थी, वो डर जाता, वो कॉल सेंटर में जॉब करता था मलाड में, और वहाँ से उसको आना, उसको तुरंत खबर नहीं। मेरी बहू ने उसके जो अर्जेंट, वहाँ पर ऐसा था फ़ोन अलाउड नहीं था काम पर उसके, तो उसको मैसेज अर्जेंट कुछ होगा तो एक नंबर दिया था, उस पर बहू ने मैसेज डाला था कि पापा की तबीयत ख़राब है, बीपी बढ़ गया तो उनको एडमिट किया है। तो बेटा आया था, जैसे उसको मैसेज मिला वो तुरंत चला आया था। फिर एटीएम से पैसे निकाल के उन लोगों ने जमा करा दिए। फिर बहत्तर घंटे के बाद उनको होश आया मेरे पति जी को, तो उसके बाद उनका ट्रीटमेंट होता रहा। छः महीने वो रहे घर पर बेड पे, फिर अब एकदम ठीक है, मतलब घर में खुद ही चलते हैं स्टिक से, लैट्रिन बाथरूम चले जाते हैं। अब उनको कोई दिक्कत नहीं, उनकी दवाइयाँ चल रही हैं, एक्सरसाइज उनकी चल रही है बस। और वो भी Bapu भक्त थे, लेकिन उस समय इतना ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं थे, थे कुछ करना है, Bapu हैं और Bapu के लिए का नाम लेना है बस। लेकिन जब से ये हादसा हुआ तब से अब सिर्फ Bapu और कुछ नहीं। और हम मेरे लिए तो हमेशा सिर्फ Bapu और कुछ भी नहीं, कोई भी नहीं। हरिओम श्री राम अम्बन नाथ समेत नाथ।